इस वीडियो में मैं आपको Graphic River के जो क्वेश्चंस आपने पूछे हैं कमेंट्स में उनका आंसर करने जा रहा हूँ। तो कुछ अच्छे क्वेश्चंस थे तो मैंने सोचा इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दी जाए ताकि आप लोगों को हेल्प मिल सके जब आप आइटम्स अपनी सबमिट करवाते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है बिलाल रज़ा की तरफ से कि सर पोस्टर डिज़ाइन को कैसे अरेंज करना है Graphic River के लिए। जिस तरह हमने Business Card को अरेंज किया था लेयर्स और उसके बाद ग्रुप करके, उसी तरह हमने पोस्टर या फ्लायर की फ़ाइल्स को भी उसी तरह तरतीब देना है। उसी तरह वो लेयरिंग होगी, उसी तरह ग्रुप्स के नाम होंगे और उसी तरह वो एडिटेबल होंगे और उसी तरह इमेजेस में हमने प्लेस होल्डर्स लगाने हैं बजाय हम इमेजेस अंदर लगाकर सबमिट करवाएं। डिज़ाइन मरकज़ का क्वेश्चन है कि जी काइंडली सर प्लीज़ बता सकते हैं Graphic River और इन्वाटो स्टूडियो एक ही हैं? ये दोनों वेबसाइट्स एक ही कंपनी की आप कह सकते हैं जिसे कहते हैं जी इन्वाटो, और इनके बाद envato market और इन्वाटो स्टूडियो दोनों अलग अलग हैं। आगे envato market में उनकी जो सब डोमेन है या आप कह सकते हैं कि छोटी बहन है वो Graphic River है, और उसके बाद इन्वाटो स्टूडियो में क्या है, एक जस्ट लाइक फ्रीलांस प्लेटफॉर्म है जहाँ पर अच्छे डिज़ाइनर जो हैंड पिक डिज़ाइनर्स हैं उनको वहाँ पर रखा गया और लोग आके कस्टम काम करवाते हैं, ठीक है। तो ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। अच्छा, एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि मोबाइल से इस वेबसाइट पर काम कर सकते हैं? नहीं कर सकते। आपको Photoshop Illustrator चाहिए ही है, तब जाके आप अपनी फाइल्स बना सकेंगे और फिर सबमिट करवा सकेंगे। अच्छा, एक और बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन है, I am using Photoshop C S six, so do I still need to select C C two thousand eighteen when uploading, और what is the good way of saving और exporting document in C S six to accessible in C C? आप जो भी चीज़ लोअर वर्जन में डिज़ाइन करेंगे वो हायर वर्जन में ऑलरेडी ओपन हो जाएगी, ठीक है, उसमें कोई टेंशन नहीं है। हाँ, जिस चीज़ में आप डिज़ाइन कर रहे हैं फॉर एग्जांपल सी एस सिक्स, तो वहाँ पर वो वर्जन अवेलेबल होगा। आप जब सबमिट करवाते वक्त वही वर्जन सेलेक्ट कर लें, ज़्यादा बेहतर है। एक क्वेश्चन आप लोग बहुत ज़्यादा पूछ रहे हैं कि क्या जो काम हमने Graphic River पर अपलोड कर दिया है और वो अप्रूव हो जाए तो क्या हम बिहांस या ड्रिबल पर अपलोड करके पोर्टफोलियो में शो करवा सकते हैं? तो बिल्कुल आप करवा सकते हैं, उसकी प्रमोशन भी कर सकते हैं, नीचे लिंक लगाए डाउनलोड का और आप उसको सोशल मीडिया पर भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है, इंस्टाग्राम पर ही लगा सकते हैं और परचेजिंग का लिंक भी हम शेयर कर सकते हैं। इंटेंस एम के पूछ रहा है कि क्या प्रीव्यू बनाना ज़रूरी है? बिल्कुल जी, Graphic River पर प्रीव्यू बनाना ज़रूरी है और एक बिल्कुल इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसके बगैर वो फाइल एक्सेप्ट नहीं करते और अपलोड के दौरान वहाँ पर इमेज जो है अपलोड करनी होती है प्रीव्यू वाली, सो ये एक बहुत ज़रूरी शय है। अच्छा जी, एक और क्वेश्चन है जी, मॉकअप्स कहाँ से डाउनलोड करें? तो गूगल से देखें, फ्री Photoshop मॉकअप्स या free T shirt mockups, free business card mockups, free logo mockups. तो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो फ्री में लोगो के मॉकअप्स दे रहे हैं या Business Card के मॉकअप्स या फ्लायर के मॉकअप्स दे रहे हैं, तो आप उनको डाउनलोड करें, अपना डिज़ाइन उसमें पुट करें और उसकी प्रेजेंटेशन बना के आप Graphic River यूज़ कर सकते हैं। मोहम्मद अदनान का क्वेश्चन है, अकाउंट बनाने के बाद जब भी मैं डैशबोर्ड पर क्लिक करता हूँ तो वो मुझे फ्रंट पेज पे ले आता है, यानी मेन पेज पे ले आता है। तो उसकी एक मेन रीज़न हो सकती है कि अभी तक आपने अपना अकाउंट वेरीफाई नहीं करवाया, ईमेल वेरीफाई नहीं करवाई, तो आप जाके अपना अकाउंट वेरीफाई करवा दें तो शायद ये मसला सॉल्व हो जाए। ये फर्स्ट टाइम मैंने सुना है ऐसा कोई मसला आ रहा हो। एक और क्वेश्चन है जी, अगर इमेजेस प्लेस होल्डर्स डिज़ाइन में ना लगाने हों तो चलेगा? बिल्कुल जी, अगर आप अपना डिज़ाइन विदाउट इमेज बनाना चाहते हैं और वहाँ पर कोई प्लेस होल्डर नहीं रखना चाहते तो डिज़ाइन वहाँ पर ऐसे एक्सेप्ट हो रहे हैं, तो आप सबमिट करवा सकते हैं। It's easy, अपना डिज़ाइन बनाएं, क्वालिटी डिज़ाइन बनाएं और वहाँ पर सबमिट करवाएं तो इमेजेस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप जब इमेजेस यूज़ करें तो उसके लिए प्लेस होल्डर रखना पड़ेगा, वहाँ पर एम्प्टी होगी, जस्ट प्लेसमेंट होगी, एक स्मार्ट ऑब्जेक्ट होगा, डबल क्लिक करके वहाँ पर इमेज पुट करनी होगी कस्टमर को, इसलिए प्लेस होल्डर ज़रूरी है जब आप इमेज यूज़ कर रहे होंगे। एक और क्वेश्चन है जी कि मैं तीन कार्ड सबमिट करवा चुका हूँ, तीनों रिजेक्ट हो गए हैं, क्या वजह हो सकती है? वजह आपके डिज़ाइन की क्वालिटी है, आपका डिज़ाइन बहुत बिगनर लेवल का होगा इसलिए वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे। मेरे अभी तक रिजेक्ट होते हैं, आफ्टर नाइन और टेन ईयर एक्सपीरियंस भी मेरे डिज़ाइन अभी तक जो है रिजेक्ट होते हैं, लेकिन मुझे टेंशन नहीं होती क्योंकि मैं सबमिट करवाता रहता हूँ, जब भी मौका मिलता है मैं उसको सबमिट करवाता हूँ अपने डिज़ाइन बनाकर, जब भी टाइम मिलता है। तो आप लोग भी हिम्मत ना आ रहे हैं और डिज़ाइन करते हैं, जिससे ही आपकी डिज़ाइन की क्वालिटी उस लिहाज से हो जाएगी, आपका डिज़ाइन अप्रूव होना शुरू हो जाएंगे। और अगर अभी भी क्वालिटी बेहतर नहीं है तो आप लर्न करें, प्रैक्टिस करते रहें और फिर आप इस वेबसाइट की तरफ दोबारा जा सकते हैं। इब्रार अहमद का क्वेश्चन है कि एज ए बिगनर आप लोगो और Business Card की क्या प्राइसिंग सेट कर सकते हैं? तो एज ए बिगनर या प्रो, वेबसाइट सजेस्ट करती है कि लोगो जो है वो उनतीस से तीस डॉलर का होना चाहिए और कार्ड जो है वो पाँच से छः डॉलर का होना चाहिए। तो यही प्राइस मैं रखता हूँ और यही आप रख सकते हैं। एक और बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन है जी कि अरसलान भाई, जो इमेज हम यूज़ करते हैं मॉकअप्स में शो करवाने के लिए, जिसका लिंक रीडमी टेक्स्ट में ऐड करते हैं, क्या वो पिक भी साथ ऐड करना होती है आर्काइव फाइल में या जस्ट लिंक इसलिए देते हैं कि वो प्रीव्यू में शो करवाई होती है इसलिए? अच्छा, वो इमेज हम इसलिए देते हैं कि अगर कस्टमर ने वही वाली इमेज यूज़ करनी है तो वो जाके परचेज़ कर ले या फ्री में डाउनलोड कर ले। दूसरा, हमने वो एज ए सैम्पल वहाँ पर मॉकअप में शो करवाई होती है, इसलिए भी हम वो पुट करते हैं। तो मेन रीज़न ये है कि शायद इमेज उसको पसंद आ जाए कस्टमर को तो वो जाके एक्सेस कर सके इमेज को। और क्योंकि जितने भी रिसोर्सेज हमने वहाँ पर यूज़ करने होते हैं, स्पेशली फॉन्ट्स और ग्राफिक्स, तो वो उसका लिंक्स हमने प्रोवाइड करना होता है, स्पेशली इमेजेस। एक और क्वेश्चन है कि अगर हम स्टॉक इमेजेस यूज़ करें जिसके ऊपर वाटरमार्क लगा होता है तो क्या वो एक्सेप्ट हो जाएंगे? जी बिल्कुल जी, वो एक्सेप्ट हो जाएंगे, चाहे आप इन्वाटो की स्टॉक मार्केट जो है उसमें जाकर कर लें या शटर स्टॉक से उठाएं, तो लिंक आपने लाजमी देना है और अपने डिज़ाइन में प्लेस होल्डर रखना है ताकि कस्टमर एक्सेस कर सके लिंक को, और अगर परचेज़ करना चाहे तो वो इमेज परचेज़ कर सकता है, अदरवाइज़ वो फ्री इमेज यूज़ कर लेगा। एक और क्वेश्चन है जी, exclusive and non exclusive which one is better for new sellers. इसमें बेटरमेंट नहीं है, इसमें आपकी चॉइस है। अगर आप अपना डिज़ाइन सिर्फ Graphic River पर सेल करना चाहते हैं तो आपके लिए एक्सक्लूसिव है, और अगर आप अपना डिज़ाइन साथ में किसी और मार्केट पे भी बेचना चाहते हैं तो उसके लिए नॉन एक्सक्लूसिवली है। एक्सक्लूसिव पे आपको 50% से लेकर 70% तक कमीशन मिलेगा, जबकि नॉन एक्सक्लूसिव पे सिर्फ 30% ही मिलेगा। एक और क्वेश्चन है जी कि क्या आप लोगो मेकर से उठाकर लोगो वहाँ पर सबमिट करवा सकते हैं? तो नहीं भाई, आप इस तरह काम ना करें। लोगो जो होगा वो आपका कस्टम होना चाहिए, प्रोफेशनल होना चाहिए, मिनिमल होना चाहिए या कम्प्लेक्स होना चाहिए, ठीक है। कोई ना कोई मैसेज कन्वे करने वाला हो फिर ही ये आपका अप्रूव होगा, अदरवाइज मिड लेवल या कॉपी का लोगो हरगिज़ भी अप्रूव नहीं करेंगे। वो बहुत सारी चीज़ें चेक करते हैं। एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि Business Card मोस्टली लोग Illustrator में डिज़ाइन करने को कहते हैं, लेकिन आपने फ़ोटोशॉप में क्यों सिखाया? मैंने इसलिए सिखाया कि वहाँ पर Graphic River पर स्पेशली फ़ोटोशॉप में फाइल्स मौजूद हैं, यानी अक्सर लोग फ़ोटोशॉप में कार्ड बनाकर सबमिट करवाते हैं और अप्रूव हो रहे हैं, इसलिए मैंने आपको फ़ोटोशॉप में बनाकर सबमिट करवाना सिखाया। और आखिरी क्वेश्चन ये है कि मैंने लोगोस बना के सबमिट करवाए थे तो रिजेक्ट हो गए, और तकरीबन ये 8-10 मुझे ईमेल्स भी रिसीव हुई हैं और इंस्टाग्राम पर मैसेजेस भी, और आप लोगों ने अपने डिज़ाइंस भी दिखाए हैं, तो बिलीव मी वो डिज़ाइंस जो हैं वो इतने क्वालिटी वाले नहीं हैं कि वहाँ पर अप्रूव होते, इसलिए वो रिजेक्ट हो गए। सो आपने अपनी क्वालिटी बेहतर करनी है, प्रोफेशनल बनाएं और कोई ऐसा लोगो बनाएं जो एक मैसेज कन्वे करते हों, ठीक है, यानी किसी कैटेगरी को या निश को रिप्रेजेंट करते हों, किसी बिज़नेस को, और उसके ऊपर एक अच्छा मतलब निकलता हो, ठीक है, उस लोगो का, तो वो एक्सेप्ट होंगे। इस वजह से आप लोगों के लोगो जो हैं वो रिजेक्ट हो रहे हैं। और स्पेशली कुछ लोगों का काम बिल्कुल बिगिनर लेवल का है और वो ट्राई कर रहे हैं, तो मैंने पूरी सीरीज़ में आपको बताता रहा हूँ कि ये वेबसाइट उन लोगों के लिए है जो प्रोफेशनल हैं और जो अच्छा काम कर रहे हैं। जस्ट लाइक अब्दुल रहमान जो बैनर बनाकर अपलोड कर रहा है और उसकी 4 आइटम्स अप्रूव भी हो गई और, और भी मज़ीद होती होंगी क्योंकि उसका डिज़ाइन बहुत ज़बरदस्त है, उसका स्टाइल बहुत ज़बरदस्त है। तो ये थी जी आज की वीडियो जिसमें मैंने कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स दिए रेलिवेंट टू Graphic River, और होपफुली नेक्स्ट एपिसोड में भी मैं आपको कुछ इस तरह हेल्प करूँगा। और कुछ लोग कह रहे हैं फ्लायर्स और ब्रोशर्स की वीडियो लेके आए, तो वो मैं लेके आऊँगा, लेकिन अभी मैंने जो फ़ोटोशॉप का कोर्स है उसको कंप्लीट करना है। जल्दी से कुछ टूल्स रहते हैं वो मैं करवा दूँ एंड then उसके बाद मैं दोबारा अच्छी सी सीरीज़ लेके आऊँगा, शायद फाइवर की या बाकी डिज़ाइन के जो रहते हैं एपिसोड्स वो मैं लेके आऊँगा। तब तक आप दूसरी वीडियोस देखें इस चैनल पर और लर्न करें, अर्न करें और लाइक करें इस वीडियो को, शेयर कर दें और जो लोग नए मेरे चैनल पर वो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन का बेल आइकन लाजमी ऑन करें। मैंने देखा सिर्फ थर्टी परसेंट लोगों ने जो है बेल आइकन ऑन किया हुआ है, तो उसको ऑन करके रखें ताकि आपको, आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलते रहें मेरी वीडियोस को। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।